हेलो एवरीवन, मैं बिलाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Bilal sir में। I hope आप सभी लोग अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 11th के राजनीतिक विज्ञान के चैप्टर नंबर 1 यानी भारतीय संविधान, Indian Constitution. और ये दोस्तों हम नए पैटर्न के हिसाब से पढ़ाई करेंगे क्योंकि cbse बोर्ड द्वारा न्यू पैटर्न लॉन्च कर दिया गया और उसी पैटर्न के हिसाब से परीक्षा में, है ना, एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि संविधान क्या है। जी हाँ, संविधान क्या है, क्योंकि वीडियो चैप्टर का नाम ही संविधान है। तो संविधान क्या दोस्तों, नियमों का एक समूह है। नियमों या और उपनियमों का एक ऐसा लिखित दस्तावेज है जिसके आधार पर किसी राष्ट्र की सरकार का संचालन किया जाता है। यह देश की राजनीतिक व्यवस्था का बुनियादी ढांचा निर्धारित करता है। कौन? संविधान। जी हाँ, क्योंकि संविधान से हमें देश के शासन के बारे में पता चलता है। देश में जैसे एग्जाम्पल के लिए भारत में संसदीय शासन प्रणाली है, इसका उल्लेख कहाँ किया गया है? संविधान में किया गया है। देश में संघवाद है, इसका उल्लेख कहाँ किया गया है? संविधान में किया गया है। देश में एकहरी नागरिकता है, ये सब कहाँ है? संविधान में दिया गया है। तो यानी संविधान जो है देश की राजनीतिक व्यवस्था का बुनियादी ढांचा क्या करता है? निर्धारित करता है। इससे हमें पता चलता है कि कौन सा देश और कौन सा देश लोकतांत्रिक है और कौन सा देश गैर लोकतांत्रिक है। और संविधान ही हमें बताता है कि शासन कैसे की जाना, कैसा करना चाहिए, किस आधार पर शासन करना चाहिए, शासन भाग कौन कौन ले, कौन ले सकता है, कौन नहीं ले सकता है। ये सारी जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती है? संविधान से। एक प्रकार से आप क्या कह सकते हैं कि संविधान क्या है दोस्तों, संविधान देश को चलाने की एक कुंजी है और जिसके बिना देश को सुचारू रूप से चलाया नहीं जा सकता। ठीक उसी प्रकार से जैसे हमारे घर में चलाने के लिए नियम होते हैं, ठीक उसी प्रकार से देश को चलाने के लिए भी नियमों की आवश्यकता पड़ती है और उन्हें नियमों का समूह क्या कहलाता है? संविधान कहलाता है। क्लियर? I hope आप समझ चुके होंगे। चलिए अब बात करते हैं संविधान की रचना के बारे में। तो दोस्तों संविधान की जो प्रथम बैठक होती हुई कब हुई थी? तो संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। और संविधान सभा का निर्माण किसके आधार पर किया गया था? तो संविधान सभा का निर्माण किया गया था 1946 में कैबिनेट मिशन प्रस्ताव के द्वारा। जी हाँ, कैबिनेट मिशन प्रस्ताव के द्वारा संविधान सभा का निर्माण किया गया था। और उसी संविधान सभा की जो प्रथम बैठक होती है वो होती है 9 दिसंबर 1946। और इस नाइन फोर, नाइन दिसंबर 1946 की संविधान सभा की अध्यक्षता किसने की थी? वो किए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ध्यान रखना दोस्तों, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की बैठक की अध्यक्षता किसने किया था? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा किया गया था। और ये संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष थे। इसके बाद 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा, यानी 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी सदस्य चुन लिया गया और इस तरह भारतीय संविधान सभा के संविधान सभा के अध्यक्ष कौन कहलाते हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर अस्थायी पूछे तो हम क्या जवाब देंगे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक है, इस तरह हमारे संविधान सभा के बनने की कवायद, संविधान के बनने की कवायद शुरू होती है। और संविधान बनकर कब तैयार हो जाता है दोस्तों? 26 नवंबर 1949 को हमारा संविधान बनकर तैयार हो जाता है। और लागू कब होता है? 26 जनवरी 1950। जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ उस दिन हमारे पास तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां, बाईस भाग और एक प्रस्तावना थी। वर्तमान बात करें तो वर्तमान में अनुच्छेदों जो संख्या दोस्तों वो 470 के आसपास हो चुकी है और जो आठ अनुसूचियां थी ये आठ अनुसूचियां अब बारह अनुसूचियों में बदल चुकी हैं। बाईस भाग से चौबीस भाग हो चुके हैं और प्रस्तावना एक ही है। तो ये वर्तमान की स्थिति है। ठीक है, चलिए समझ गए। चलो दोस्तों, वीडियो को बहुत अच्छे से देखना, पूरी देखना और दोबारा मैं आपको गारंटी देता हूँ कि इसके बाद आपको संविधान से संबंधित हर प्रश्न का हल मिल जाएगा। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। चलिए अब संविधान सभा के गठन की बात करते हैं। ये प्रश्न पूछ सकता है, संविधान सभा गठन किसके आधार पर किया गया? तो संविधान सभा गठन किया गया था कैबिनेट मिशन प्रस्ताव द्वारा, जो 1946 को किया गया था। संविधान सभा यानी सर्वप्रथम संविधान की मांग किसके द्वारा की गई? तो भारतीय संविधान सभा तथा संविधान निर्माण की मांग सर्वप्रथम किसके द्वारा की गई थी? बाल गंगाधर तिलक द्वारा अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में। किसके द्वारा? बाल गंगाधर तिलक द्वारा अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में, है ना। और इन्होंने क्या बात किया कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। जी हाँ, इनका नारा था कि स्वराज हमारा मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। ये स्वराज से ज़्यादा और इससे कम कुछ भी नहीं मांगना चाहते थे। और इसी में अगर बात करें तो इसमें होम, इनके द्वारा क्या शुरू किया गया तो होम रूल लीग आंदोलन की शुरुआत की गई थी। जी हाँ, होम रूल लीग आंदोलन की शुरुआत की गई थी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। उसके बाद उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ और जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग की। जी हाँ, वही उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जिसमें पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई थी और, और तिरंगा झंडा फहराया गया था। ठीक है, तो कांग्रेस तरफ से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कब पूर्ण स्वराज की मांग करी? उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में। उसके बाद वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में एम एन राय द्वारा पहली बार एक संविधान सभा का विचार प्रस्तुत किया गया। तो संविधान सभा का सर्वप्रथम विचार किसने प्रस्तुत किया था? वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में एम एन रॉय। किसने किया था? एम एन रॉय द्वारा संविधान सभा का पहली बार विचार प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट क्या अगर बात करें, और इन्हीं बाद में संवैधानिक सलाहकार घोषित कर दिया गया। क्वेश्चन पूछता है ना, भारतीय संविधान के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो सर बी एन राव। कौन थे? डॉक्टर बी एन राव यानी वेणुगोपाल राव।
संविधान निर्माता सभा के सदस्यों की संख्या की बात करें तो कुल संविधान सभा में कुल तीन एटी नाइन सदस्य हुआ करते थे और प्रत्येक सदस्य का चुनाव 10 लाख प्रतिनिधियों पर किया था। ना 10 लाख प्रतिनिधियों पर एक सदस्य को निर्वाचित किया गया था, यानी एक प्रतिनिधि 10 लाख जनसंख्या का प्रतिनिधित्व कर रहा था संविधान सभा में। यह भी पॉइंट नोट करने योग्य दोस्तों, पेपर में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, इसके अलावा बात करें तो कि इन 389 सदस्यों में से दो सौ बानवे जो सदस्य थे वो कहाँ से थे? वो प्रांतीय विधानसभाओं से थे। और 93 जो सदस्य हुआ करते थे दोस्तों उसमें थे वो, वो थे देसी रियासतों का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। और 4 सदस्य वो मुख्य आयुक्तों प्रांतों से, यानी मद्रास, चेन्नई, कोलकाता, ये 4 इसमें थे। इस तरह टोटल दो सौ थ्री एटी नाइन हुआ करते थे। लेकिन मुस्लिम लीग द्वारा संविधान सभा का बहिष्कार किया गया और उसके मुस्लिम द्वारा संविधान सभा का बहिष्कार के वहाँ सदस्य हटा दिया गया। तो संविधान सभा कुल अंततः कुल कितने सदस्य रह गए? 299। कितने रह गए दोस्तों अंत में? 299, क्योंकि मुस्लिम लीग द्वारा संविधान सभा का बहिष्कार कर दिया गया, उससे अपने आप को उन्होंने अलग कर लिया। चलिए संविधान से संबंधित कुछ प्रमुख फैक्ट की बात करें। सबसे पहले बात फैक्ट की जो सब, सबसे महत्वपूर्ण फैक्ट है वो दोस्तों वो है 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया। और 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव के पेश करने के बाद ही संविधान सभा का कार्य शुरू होता है। ध्यान रखना, संविधान सभा कार्य कब संचालन में कार्य करती है? 13 दिसंबर 1946 को, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया। और इसी पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा द्वारा कब पास किया गया? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। यहाँ पर सर्वसम्मति का मतलब है दोस्तों कि संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव के विरुद्ध में एक भी वोट नहीं पड़े थे, यानी सभी लोगों द्वारा इसे स्वीकार किया गया था। चलिए, और जैसे ही उद्देश्य प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया वैसे ही भारत क्या हो गया दोस्तों? संप्रभु गणतंत्रात्मक राज्य घोषित कर दिया गया। 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के ने भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति गठन किया। जहाँ रखना तो उन्नीस प्रारूप समिति गठन कब किया गया? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। और प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर बी राव अंबेडकर, यानी जी हाँ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। और इस तरह से अगला प्रश्न बन जाता है कि भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर. और, और संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और निर्मात्री के इस तरह से, और इस अगर हम बात करें तो संविधान सभा के प्रमुख संवैधानिक सलाहकार थे डॉक्टर बी एन राव।
इस तरह से। और प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कुल कितनी दोस्तों? सात थी। 24 जनवरी 1950 को कुल दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान सभा पे किसने किए? हस्ताक्षर किए। और संविधान सभा के कुल कितने सत्र होते हैं दोस्तों? संविधान सभा में कुल 11 सत्र हुए। पहला सत्र होता है 9 दिसंबर 1946 से लेकर 23 दिसंबर 1946 तक, और ग्यारहवां और आखिरी सत्र होता है चौबीस चौदह नवंबर से लेकर 22 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। ठीक है, आगे बात करें तो संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव प्रत्येक 10 लाख व्यक्तियों पर एक प्रतिनिधि के माध्यम से किया गया था। ठीक है, हालांकि संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव दोस्तों अप्रत्यक्ष रूप से किया गया था, प्रत्यक्ष रूप से नहीं किया गया था। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा है संविधान कितने प्रकार के होते हैं? तो संविधान दो प्रकार के होते हैं दोस्तों। पहला है लिखित संविधान, एग्जाम्पल के लिए भारत, और दूसरा है अलिखित संविधान, एग्जाम्पल के लिए ब्रिटेन। और लिखित और अलिखित में अंतर क्या होता है दोस्तों? लिखित संविधान का मतलब होता है एक ऐसा संविधान जिसका निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया गया हो, उसमें बैठकें होती हैं और सर्वसम्मति उसमें उस बैठक में उसमें चर्चा किया जाता है और चर्चा करने के बाद एक दस्तावेज उपलब्ध होता है, इसलिए इसे लिखित संविधान के नाम से जाना जाता है। भारत दुनिया का या कह सकते हैं कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान का दर्जा भारतीय संविधान को दिया गया है। ठीक है, अलिखित संविधान की बात करें तो अलिखित संविधान एग्जाम्पल है ब्रिटेन। जी हाँ, ब्रिटेन का संविधान क्या है? अलिखित है। अलिखित का मतलब होता है कि वहाँ पर कोई लिखित दस्तावेज उपलब्ध नहीं होती और न ही संविधान सभा के निर्माण संविधान के निर्माण के लिए कोई संविधान सभा का गठन किया जाता है। इसमें परंपराओं के आधार पर, यानी जो परंपराएं प्राचीन रूप से प्रचलित थीं उन्हीं परंपराओं को ही एक दस्तावेज मान लिया जाता है और उन्हीं प्राचीन परंपराओं के आधार पर आगे निर्णय लिए जाते हैं। ठीक है, तो ये संविधान विश्व में दो प्रकार के होते हैं, लिखित संविधान जो उदाहरण के लिए भारत और अमेरिका, अलिखित संविधान ब्रिटेन। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में हम इससे चैप्टर संबंधित सभी महत्वपूर्ण टॉपिक को देखेंगे, समझेंगे और नए पैटर्न के हिसाब से पढ़ेंगे दोस्तों। तो आई होप मैं आप सभी के संविधान से संबंधित सभी डाउट क्लियर कर पाने में सक्षम हुआ हूँ दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट कर दें दोस्तों, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। और जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपका सब्सक्राइब, आपका लाइक हमें और ज़्यादा प्रोत्साहन देता है आप हमें और अच्छी और अच्छे टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।